हेलो दोस्तो आपका स्वागत है अपने येटिव चैनल क्रेजिस टडिवाई विशाल पे दोस्तो पिछली वीडियो में हमने बात की थी वर्तमान में कौन क्या है की जो की पार्ट वन था अब दोस्तो इसी के साथ वर्तमान में कौन क्या है पार्ट टू आगया जिसमें बात 30 के जुन्दाय अंध्यक्ष बने हैं वो कौन है ठीके दोस्तों तो इन सब के बारे में हमने बात किया और दोस्तों टोटल 30 कोशन डिसकस किये गए इसमें पिछली वीडियो में आपने देखा था उसमें 50 कोशन थे लेकिन दोस्तों इसमें 30 कोशन है क्योंकि मैं नहीं चाहत चोटी वीडियो को 5 मिनट 10 मिनट की वीडियो को आराम से देख सकें ठीके दोस्तों तो आप जो मैं वीडियो बनाऊंगा वो छोटे-छोटे पार्ट में बनाऊंगा हर एक पार्ट के उपर ठीके दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कॉश्यन लास्ट क्लास के कॉश्चन से स्टार्ट करेंगे दोस्तों लास्ट क्लास में हम जानते हैं टोटल 50 कॉश्चन हो गए थे और यहाँ पे हम 51 कॉश्चन से स्टार्ट करेंगे तो आज का कॉश्चन है भारत के प्रधान मंत्री कौन है तो दोस्तों यह तो हम सब जानते हैं कि वर्तमान में जो भारत के प्रदान मंत्री है वो है A. श्री नरेंद्र मोदी ठीक है दोस्तों यानि इसका राइट अंसर होगा A. श्री नरेंद्र मोदी second question देखते हैं दूसरा question है दोस्तों इसमें वर्तमान में भारत के राष्ट्रपती कौन है तो दोस्तों कई लोगों को confusion होगा इसमें तो जो वर्तमान में भारत के राष्ट्रपती है वो है D. श्रीरामनाथ कोविंद ठीक है दोस्तों जो बर्तमान में हमाले राष्ट्रपति हैं वो है श्री रामनाथ कोविंद नेक्स्ट कोश्चन है इसमें बर्तमान में भारत के सर्वोच न्यायाले के मुख्य न्यायदिश कौन है दोस्तो ये सर्वोच न्यायले का मतलब है या पर सुप्रीम कोट ठीक है दोस्तो जो भारत का सुप्रीम कोट है उसके जो मुख्य न्याईदीश वैसे तो दोस्तो उसमें 33 न्याईदीश होते हैं लेकिन जो सिर्फ एक होता है जो मुख्य होता है बाकी सारे उनसे छोटे होते हैं तो जो मुख्य न्याईदीश हैं वो कौन है A. गिरिश्चंद्र मुर्मू B. तुशार महता C. शरद अर्विंद बोबडे D. आदर्श कुमार गोयल तो दोस्तों जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा C. शरद अर्विंद बोबडे यानि जो शरद अर्विंद बोबडे है वो सरवच न्याले के मुख न्यायदिश है और दोस्तों यह important question है क्योंकि इनको हाली में बदला गया है ठीक है? याद रखना है यह आपके exam में आ सकता है वर्तमान में भारत के महा न्यायवादी जिसको दोस्तों Attorney Journal of India कहा जाता है तो दोस्तों जो वर्तमान में भारत के Attorney Journal of India है यानि महा न्यायवादी वो है C.K.Venu गुपल केके वेटु गुपल इस समय भारत के महान्यायवादी है Next question था इसमें दोस्तों वर्तमान में भारत के Soliciter Journal of India कौन है? में भारत के Soliciter Journal of India है वो है C. तुशार महता यानि दोस्तो तुशार महता बरतमान में भारत के Solicited Journal of India है ठीक है दोस्तो Next question है इसमें बरतमान में राष्ट्रिय हरित न्याईदी करण जिसको दोस्तो NGT कहते हैं कि अध्यक्ष कौन है ठीक है दोस्तो तो जो NGT के अध्यक्ष है वो है A. आदर्ष कुमार गोयल यानि आदर्ष कुमार गोयल जो है वो NGT के अध्यक्ष है दोस्तो ये काफी important नामें सारे सबसे मतलब मोटी मोटी जो संस्था हैं उनके अध्यक्ष हैं तो आप एक बर इनको जरूर याद रखना वर्तमान में राज्यसवा के सभापती कौन है तो दोस्तो जो वर्तमान में राज्यसवा का सभापती है वो है D. M. Vankyanidu यानि दोस्तो जो हमारे उपराश्ट्रपती होते हैं उपराश्ट्रपती वो ही राज्यसवा के सभापती होते हैं ठीक है तो इस समय जो हमारे उपराश्ट्रपती है वो है M. Vankyanidu तो इसलिए ये होंगे हमारे राज्यसवा के सभापती ठीक है दोस्तो नेक्ष्ट कॉश्यन रूरे वर्तमान में ठीक है दोस्तो नेक्स कोश्चन है वर्तमान में राज्य सभा के उपसभापती कौन है दोस्तो राज्य सभा में दो लोग होते हैं एक होता है सभापती एक होता है उपसभापती ठीक है दोस्तो एक होता है सभापती और एक होता है उपसभापती हमने पढ़ा है कि सभापती तो होता है भारत के उप राष्ट्रपती ठीक है और जो उप सवापती होगा वो राजय सवा में चुना जाएगा लोगों के द्वारा तो जो इस समय भारत के राजय सवा के उप सवापती है वो है दी हरिवंश नारायंड सिंग यानि दोस्तो हरिवंश नारायंड सिंग इस समय राजय सवा के उप सभापती है ठीक है दोस्तो important question है next question है इसमें दोस्तो वर्तमान में राज्य सभा के महा सचीव कौन है तो दोस्तों इसमें बताने जो राज्य सभा है उसके महा सचीव कौन है आपके option है A. चरण सिंहत्रा B. उदे कोटक C. देश दीपक वर्मा D. अर्विंद कुमार तो इसमें दोस्तों जो राज्य सभा के महा सचीव है C. देश दीपक वर्मा यानि देश दीपक वर्मा इस समें राज्य सभा के महा सचीव है next question है वर्तमान में राज्य सभा के विपक्ष के नेता कौन है तो दोस्तों जो इस समय वर्तमान में राज सभा के विपक्ष के नेता है वो है बी गुलाम नवी आजाद यहनी दोस्तों जो गुलाम नवी आजाद है वो इस समय राज सभा के विपक्ष के नेता है एक होता है सत्ता पक्ष का नेता एक होता है विपक्ष का नेता तो जो विपक्ष के नेता है, वो है गुलाम नवी आजाद, ठीक है, next question है इसमें, बरतमान में राज-सभा के सत्ता पक्ष के नेता कौन है, ठीक है दोस्तो, अभी मैंने आपको बताये, विपक्ष एक होता है सत्ता पक्ष, एक होता है विपक्ष, सत्ता पक्ष का नेता वो ह होता है जिसकी सरकार नहीं होती ठीक है दोस्तों तो इसमें option आपको चार option दे रखे हैं और जो इसमें से right answer होगा वह होगा c थावरचंद गहलोत यानि जो थावरचंद गहलोत है यह वर्तमान में राज्य सभा के सत्ता पक्ष़ के नेता है ठीक है next question इसमें दोस्तो वर्तमान में लोकसभा की अध्यक्ष कौन है तो दोस्तो वर्तमान में लोकसभा की अध्यक्ष जो है वो है सी ओम बिरला यानि जो लोकसभा 2019 थी उसके जो अध्यक्ष चुने गए वो ओम बिरला चुने गए थे ठीक है दोस्तो ये भी important और ये कई बार कौन है वो भी current affair में पूछा गया है सबसे बड़ी main बात not static चीके में ठीक है दोस्तों next question देखते हैं वर्तमान में लोग सभा के विपक्ष के नेता कौन है तो दोस्तों मैंने भी बताया कि राज्य सभा के सत्तापक्ष के नेता होते हैं विपक्ष के नेता होते हैं तो वैसे रंजंग चौधरी ठीक है दोस्तों यह सब आप दोस्तों एक book पे note करते रहना जो आपकी revision में काम आएगा और एक बार अगर आपने इसको याद कर लिया और फिर इसको बार बार आप पढ़ोगे तीन तीन चार चार दिन के gap में तो पका ही आपको याद हो जाएगा आपको फिर दुबारा इसको पढ़ने की जुरूत ने पढ़ेगी बस एक बार आप इसको अच्छी तरह थोड़ा सा रट लें और फिर उसके बाद इसको हर तीन दिन चार दिन पांच दिन में इसको एक महासचीव है वो अभी चेंज हुए है और उनका नाम है उतपल कुमार सिंग यानि उतपल कुमार सिंग जो वरतमान में लोग सभा के महासचीव है और ये बहुत important question है और ये दिल्ली पुलिस के exam में पूछा गया है तीन बार पूछा गया ये अलग-अलग shift में ठीक है दो दोस्तों वरतमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है तो दोस्तों जो वरतमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त है वो है c d सुनील अरोडा यानि दोस्तों जो right answer होगा वो ये होगा जो सुनील अरोडा है वो वरतमान में भारत के मुख्य पाचन आईउथ हैं. Next question है दोस्तो वरतुमान में नियंतरक एवं महालेखा परिक्छक जिसको कैक का जाता है यानि Controllerでしょう Minorald K ein कौन है तो दोस्तो जो वरतमान में नियंतरक एवं महालेखा परिक्छक है भारत के वो है B. गिरीश चंदर मुरमू यानि दोस्तों जो CAG है वो है गिरिश्चंद्रमूर्मू नेक्स कोशन है दोस्तों वर्तमान में भारत के महा लेखा नियंतरक CGA कौन है अभी दोस्तों हमने कैग पढ़ा था Controller and Auditor Journal of India अभी यह है CGA तो जो वर्तमान में भारत की CGA है वो है A. Soma Raiverman ठीक है दोस्तों नेक्स कोशन देखते है वर्तमान में रेल्वे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है तो दोस्तों आपके पास चार ओप्षन है A. विवेक्याद, B. सुनीच चर्मा C. अजेत्याई और D. रविंदर भाकर दोस्तों हो सकता है कई लोगों ने इस पर क्लिक क्या हो बट जो यह है यह अब हमारे रेल्वे बोर्ड के अध्यक्ष नहीं रहे है जो अभी चेंज हुए है और जो बहुत इंपोर्टन है वो है A. B. सुनीच चर्मा यानि दोस्तों इनको अभी जन्वरी के महिने में चेंज किया गया है और अब पहले कौन थे विवे के आदव थे वी के आदव लेकिन अब यह नहीं रहे है अब बना दिया गया है सुनीच शर्मा को तो दोस्तों यह बहुत इंपोर्टन कोशन है जिनका एक्जाम इस महिने में है या आगले महिने में है उनको थोड़ा ध्यान देना चाहिए इस बात पर करेंट में एक नंबर में यह जरूर पूछ सकता है नेक्स कोशन है दोस्तों बर्तमान में भारतिय प्रतिभूती एवम वीनिमय बोड दोस्तों जिसको सेवी कहा जाता है सेवी के अध्यक्ष कौन है तो आपके चार आफ्शन है दोस्तों और जो इसमें से राइट अंसर होगा वो होगा डी अजेत्यागी यानि अजेत्यागी वर्तमान में सेवी के अध्यक्ष है ठीक है next question देखते हैं जल्दी वर्तमान में केंदरिये फिल्म प्रमाणन बोड जिसको दोस्तों CBFC कहते हैं कि CEO कौन है जो मतलब फिल्मों को प्रमाणित करती है उसके अध्यक्ष कौन है तो दोस्तों जो CBFC के अध्यक्ष हैं वो है C. रविंदर भाकर और ये नाम important है आपके लिए क्योंकि इनको भी हाल ही में बदला गया था ठीक है दोस्तों तो इनका नाम याद रखना C. रविंदर भाकर नेक्स्ट कोश्चन है दोस्तों बर्तमान में केंदरिय समाज कल्यान बोर्ड यानी CSWB के अध्यक्ष कौन है तो दोस्तों जो CSWB के अध्यक्ष है वो है B. अजे तिरके ठीक है नेक्स कोश्चन देखते हैं वर्तमान में केंदिरिये प्रत्यक्ष कर बोड जिसको दोस्तों CBDT कहा जाता है कि अध्यक्ष कौन है तो दोस्तों जो CBDT के अध्यक्ष है वह हैं प्रमोद, चंद्र, मोदी इसको दोस्तों आप ऐसे याद रख सकते हैं जो प्रत्यक्ष कर है, वह किसके पास जाता है सिधा मोदी के पास ठीक है दोस्तों नेक्स कोश्चन देखते हैं वर्तमान में केंदिरिये अप्रत्यक्ष बोड वर्तमान में केंदिरिये अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुलक बोड यानि CBIC के अध्यक्ष कौन है तो दोस्तो जो CBIC के अध्यक्ष है वो है A. अजीत कुमार ठीक है दोस्तो जो आप प्रत्यक्ष कर जिन के पास जाता है वो है अजीत कुमार इससे आप ऐसे भी अध्यक्ष सकते हो आप प्रत्यक्ष और अजीत दोनों थोड़ा सिमिलर्स आया है ठीक है नेक्स कोशन देखते हैं दोस्तो वरतमान में रास्ट्रियर डेरी विकास बोर्ड एन्डीडीवी के चेर्में कौन है तो दोस्तों जो वरतमान में एन्डीडीवी के चेर्में है और जो बहुत important नाम है वो है B बर्शा जोसी क्योंकि ये भी हाल ही में चेंज की गई थी ठीक है दोस्तो विदिन टू मन्थ इनको चेंज किया गया था ठीक है नेक्स कोशन देखते हैं दोस्तो बर्तमान में कमपनी कानून बोर्ड जिसको CLB के नाम से जाना जाता है के अध्यकश कौन है दोस्तो ये चार ओप्शन हैं आपके पास और इसमेंसे जो राइट अंजर होगा वोगा A. महेश मित्तल कुमार जानी वर्तमान में कमपनी कानून बोर्ड के जो अध्यकश हैं वो है महेश मित्तल कुमार नेक्स कोशन देख लेते हैं दोस्तों जल्दी से वर्तमान में पेटरोलियम वप्राकर्ति कैस निमायक बोड PNGRV के अध्यक्ष कौन है तो दोस्तों जो वर्तमान में PNGRV के अध्यक्ष है वो है दिनेश सर्राफ यानि इसका राइट अंसर होगा वो होगा D नेक्ट्स कोशन देखते हैं दोस्तों चल देखें वर्तमान में ट्राई जिसे भारती है दूर संचार वी निमायक प्राधी करण, यानि जिसे ट्राई कहते हैं कए दिख्ष कौन है तो दोस्तों आपके पास एक और इमपोर्टेंट नाम आ रहा है जो TRI के अध्यक्ष हैं वो है CPD भगेला और ये important है क्योंकि ये कई वार पूछा जाता है और ये सबसे ज़्यादा important इसलिए है क्योंकि इसको within two month change हुए है यानि दो महीने के भीधरी इनको change किया है तो आप ये नाम याद रखना है जिनका मार्च अपरेल में पेपर है ठीक है और खास कर CHSL वाले बच्चे थियान देश पर next question जाए उसमें वर्तमान में भारतिय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के CEO कौन है यानि दोस्तो UIDI जिसको हम आधार काड कहते हैं basically वही पूछाए कि उसके CEO कौन है तो दोस्तों जो UIDI के CEO है वो है B. पंकच कुमार यानि इसका राइट अंसर होगा B. पंकच कुमार जिसमें दोस्तों next question है वो है वर्तमान में भारत के महापंजी यक जनगरना आयुक्त यानि दोस्तों जो जनगरना जनगरना आयुक्त है वो कौन है तो आपके चार option है और जो इसमें राइट अंसर है वो है दोस्तो C. विवेक जोशी यानि विवेक जोशी वर्तमान में भारत का महापंजीयक एवं जनगरना आयुक्त है ठीक है next question है और last question है दोस्तों वर्तमान में भारत के लोक लेखा समीती के अध्यक्ष कौन है तो दोस्तों जो वर्तमान में भारत की लोक लेखा समीती है उसके अध्यक्ष है ए अधीर रंजन चौदरी यानि अधीर रंजन चौदरी वर्तमान में भारत की लोक लेखा समीती के अध्यक्ष है तो दोस्तों ये आज के question पूरे हुए ये short video मैंने बनाई है मैं पहले सोच रहा था कि 200-300 question एक साथ provide करा दू लेकिन किसी के पास time होता है और किसी के पास time नहीं होता कुछ लोग काम करते हैं और कुछ लोग पढ़ाई करते हैं सिर्फ लेकिन दोस्तों अब मैंने क्या सोचा है मेरे दिमाग में का idea है कि अब मैं ये 20-25-30 मिनट या 1-2 घंटे की वीडियो ना बनाऊं अब मैं सिर्फ topic wise question बनाऊं जैसे दोस्तों आपका topic है महारतन कमपनिया तो मैं उसमें सिर्फ महारतन कमपनियों के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन सी महारतन कमपनी है कितनी महारतन है कितनी नवरतन है और कितनी मिनीरतन है ठीक है दोस्तों पहली महारतन कब बनी महारतन वाटकप से दिये जाने लगे किसको महारतन दिया जाता है इस एक टॉपिक के बारे में पूरी जानकारी दूँगा दोस्तो आपको जब आपके पास पूरी जानकारी होगी तो आप खुद समझ सकते हैं कि आपकी जो तैयारी है वो किस लेवल पर होगी ठीके दोस्तो तो नेक्स टाइम से जो है मैं यह शौर्ट वीडियो बनाऊँगा छोटी वीडियो टॉपिक वाइस जैसे दोस्तो मेरा टॉपिक था महारतन तो टोटल जो महारतन कंपनिया है वो 10 है और इन 10 कंपनियों के बारे में आपको बताऊँगा कि कौन-कौन से कंपनिय है नवरतन कंपनियों के बारे मैं बताऊंगा कि जो 14 नवरतन कंपनिया है वो कौन कौन सी है ठीक है दोस्तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में और दोस्तो इससे पहले की वीडियो जरूर देखना क्योंकि वो भी बहुत important है चलो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को दोस्तो सब्सक्राइब जरूर करें